Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है clinical related anterior pituitary hormones. तो सबसे पहले अपन इसमें देखेंगे हाइपर एक्टिविटी अगर एंटीरियर पिट्यूटरी हार्मोन्स की हो गई और हाइपो एक्टिविटी होने पे क्या क्या चेंजेस होते हैं। तो अपन देखते हैं hyper activity of anterior pituitary hormones. तो सबसे पहले इसमें आता है gigantism. तो गाइगेंटिज्म में क्या होता है, disorder characterise by excess growth of body. Body की बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो जाने की वजह से क्या बोलते हैं अपन, gigantism बोलते हैं, ठीक है। कॉजेज़ क्या होते हैं इसके, hyper secretion of growth hormone in childhood. तो बचपन के टाइम पे क्या होता है, पीरियड लाइफ या बचपन के टाइम पे growth hormone ज़्यादा सिक्रीट होने की वजह से क्या होती है अपन की gigantism होता है। Before fusion of epiphysis of bone with soft. तो एपिफाइजल प्लेट फ्यूज होने के पहले, मतलब अभी ग्रोथ चल रही है उसी टाइम पे अपन का growth hormone ज़्यादा सिक्रीट हो गया तो क्या हो जाएगा अपन का gigantism हो जाता है, ठीक है। साइन और सिम्टम्स क्या होते हैं, general overgrowth of person leads to development of huge stature. तो बहुत बड़ा उसका शरीर हो जाता है with height of more than सात से आठ आठ फीट, तो शायद सेवन टू एट फीट बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, ठीक है। Giants are hyperglycaemic and develop glycosuria and pituitary diabetes. तो मैंने आपको बताया था growth hormone कैसा होता है, डायबिटिक नेचर का होता है। अगर ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो गया तो क्या डायबिटीज़ तो रहेगी, ठीक है। उसको बोलते हैं अपन pituitary diabetes. Tumour of pituitary glands cause headache. अब जैसे पिट्यूटरी ग्लैंड में कोई ट्यूमर व्यूमर हो गया तो हेडेक तो होगा क्योंकि वो कहाँ पर ब्रेन के अंदर है, ठीक है। Also cause visual disturbance. Visual disturbance किस तरह से होता है वो आपको बताऊंगा मैं स्पेशल सेंस में, क्योंकि ये पाथवे को डिफेक्ट करता है, विजुअल पाथवे, ठीक है। दूसरा देखते हैं अपन acromegaly. Acromegaly kya hota h, disorder characterise by enlargement, thickening and broadening of bones. तो बोन पहले बन चुकी है, ये बोन पहले बन चुकी है, अब इसका क्या हो जाएगा, ब्रॉड, बहुत ब्रॉड होगी, थिक होगी और उसकी एनलार्ज होगी। तो इस वजह से क्या हो जाएगा, extremities of body. Extremities of body मतलब पैरों की और हाथों की, तो वहाँ पे क्या हो, स्कैल्प भी, तो यहाँ पे क्या होती है, ब्रॉडनिंग थिकनिंग होने लगेगी बोन्स की, तो उसको बोलते हैं अपन acromegaly. और ये कहाँ पे होती है, अडल्ट एज में होती है, ठीक है। Sign and symptom of acromegaly, acromegalic और गोरिल्ला फेस। तो गोरिल्ला फेस यहाँ पे देखने को मिलता है, उसमें क्या होता है, protrusion of supra orbital face. Supra orbital मतलब आंखों के ऊपर की जो रिजेस होती हैं वो बाहर की तरफ निकल आती हैं। Broadening of noses, thickening of lips, lip, lips बड़े बड़े हो जाते हैं, ठीक है। साथ ही इसमें क्या होता है, enlargement of hands and feets, हाँ तो पैर भी बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं। काइफोसिस, पीठ के पीछे से कर्वेचर चेंज होने लगता है। थिकनिंग ऑफ स्कैल्प, स्कैल्प भी बहुत मोटा होने लगता है, ठीक है। Over growth of body hair, body hair बहुत ज़्यादा आने लगते हैं। हाइपरग्लाइसीमिया, ये तो मैंने आपको बताया था कि growth hormone की अगर कोई भी डिसीज़ हो रही है तो हाइपरग्लाइसीमिया तो आएगी। हाइपर टेंशन मतलब इंक्रीज होने वाली growth hormone की, ठीक है। हाइपर टेंशन क्योंकि ब्लड जो लोड रहेगा वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा ग्लूकोज लेवल इंक्रीज होने की वजह से। हेडेक, हेडेक भी होगा क्योंकि ये पिट्यूटरी को डिफेक्ट कर रहा है, अगर पिट्यूटरी की वजह से हो रहा है या उसमें कोई ट्यूमर व्यूमर की वजह से। और विजुअल डिस्टर्बेंस मैंने बताया था आपको पिछले उसमें, ठीक है, gigantism में।
Hypo activity of anterior pituitary, तो हाइपो एक्टिविटी, हाइपो एक्टिविटी क्या होता है, dwarfism बोलते हैं। जब जीएच का या ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन कम हो जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है, dwarfism, ठीक है। मेन मैं आपको ग्रोथ हार्मोन की बता रहा हूँ, एंटीरियर पिट्यूटरी में ग्रोथ हार्मोन का बता रहा हूँ, बाकी अपन को इंपॉर्टेंट नहीं है, जो मेन मेन है वो बता रहा हूँ आपको। Dwarfism pituitary disorder in children, ये किसमें होती है, चिल्ड्रंस में होती है, जिसमें क्या होता है, ग्रोथ कम हो जाती है, स्टंटेड ग्रोथ। अब ये किस वजह से हुआ, cause hyposecretion of growth hormone in infant और अर्ली चाइल्डहुड। अर्ली चाइल्डहुड मतलब जो छोटे बच्चे रहते हैं उनमें क्या हो जाएगा, ग्रोथ हार्मोन सिक्रीशन ठीक से नहीं हो पाता है, इसकी वजह से ट्यूमर ऑफ क्रोमोफोब्स, ये स्पेशल टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं क्या में, पिट्यूटरी में, तो इन ये भी हेल्प करवाती हैं सिक्रीशन में, ग्रोथ हार्मोन सिक्रीशन में, लेकिन इनमें ट्यूमर होगा तो अच्छे फंक्शनली नहीं रह पाएंगे, ठीक है, तो उनका फंक्शन लॉस हो जाएगा। Deficiency of growth hormone releasing hormone, growth hormone releasing hormone भी कम हो गया या उसकी कमी हो गई तो इस वजह से भी क्या होगा, ग्रोथ हार्मोन रिलीज नहीं हो पा रहा और लंबाई कम हो जाएगी। एट्रोपी और degeneration of acidophilic cells in anterior pituitary, तो ये भी स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होती हैं जो ग्रोथ, जो हार्मोन सिक्रीट करती हैं, जो क्या ग्रोथ में हेल्प करते हैं, ठीक है। एट्रोपी मतलब डेवलप ना हो पाना और डिजनरेशन मतलब ये नष्ट हो जानी एसिडोफिलिक सेल्स। पेन हाइपोपिट्यूटरिज्म, तो इसमें क्या होता है, लगभग सभी हार्मोन्स लेवल कम हो जाते हैं, स्पेशल टाइप ऑफ डिसीज है, सिर्फ आपको यहाँ पे नाम याद करना है, इसके बारे में कोई जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। साइन एंड सिम्टम्स देखें तो primary symptoms in child children in is stunted growth skeleton. तो क्या होता है, जो पहला साइन अपन को दिखता है वो दिखता है कि बच्चे की हाइट बहुत छोटी हो गई है, तो स्टंटेड स्केलेटल ग्रोथ, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है primary symptoms in children is stunted skeletal growth, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या होता है, head becomes slightly larger in relation to body, तो बॉडी से थोड़ा सा हेड कैसा होने लगता है, बड़ा सा होने लगता है। It do not show any deformity and their mental activity in normal with no mental retardation. तो मेंटल रिटार्डेशन कोई भी नहीं, कोई भी ऐसी मेंटल रिटार्डेशन जैसी कोई शिकायत नहीं होती है इसमें। और साथ ही इसके रिप्रोडक्टिव फंक्शन जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, नॉर्मल रहते हैं। ये थोड़े से चेंजेस होते हैं क्या में थायराइड वाले में, तो उससे तुम्हें थोड़ा सा डिफरेंट रखना है कि इसमें ना मेंटल सिचुएशन चेंज हो रही है ना ही सेक्सुअल फंक्शन चेंज हो रहे हैं, ठीक है। तो ये रहा अपन का ग्रोथ हार्मोन्स के जो क्लिनिकल क्लिनिकल चेंजेस होते हैं कि उनका लेवल कम हो गया ज़्यादा हो गया, तो ठीक है। Thank you guys, please like share and subscribe the channel.